हमाशकर दोस्तों आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और कामना करता हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे अच्छे होंगे दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए एक ऐसा जबरदस्त बिलकुल घरेलू नैचुरल आयरुवेदिक उपाय लेकर आया हूँ जिसके इस्तमाल से आप अपने बालों को कई गुना तेजी से लंबा और मजबूत कर सकते हैं दोस्तों अगर बहुत सारे हैर ओईल्स लगाकर बहुत सारे तेज लगाकर बहुत सारे उपाय करके आप ठक चुके हैं और आपके बाल लंबे नहीं हो पा रहे हैं तो आज का या नुस्खा जो मैं आप लोगों को यहां पर बना कर दिखाऊंगा, इस नुस्खे को आप लोग जरूर आजमाईएगा, आप लोगों को बहुत ही जल्दी और बहुत ही जादा फैदा मिलेगा, यह मेरा विश्वास है, यह नुस्खा बहुत ही जादा कारगर है दोस्तों लड़के लड़कियां हर एक कोई इसका इस्तमाल कर सकता है और यहाँ बालों को कई गुना तेजी से लंबा करने के साथ साथ अगर आपके बालों की जड़े कमजोर हैं तो बालों की जड़ों को कमजोर जड़े हैं उनको मजबूत करने के साथ साथ यहाँ बालों को लंबा करने के लिए बहुत ही जादा उप्यूमिय है तो हेर ग्रोथ के लिए और हेर फॉल को रोखने के लिए यह नुसका बहुत ही असरदार है, कारगर है तो दोस्तों समयना का वात हुए सीध्य इस नुस्केकों मैं बना कर दिखाता हूँ दोस्तों सबसे पहले आपको एक अंडा लेना है इस तरीके से आप अंडे को ले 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 और उसे इस तरीके से आप तोड़के निकाल ले अंडे के अंदर ऐसे ता तो पाय जाते हैं दोस्तों जो हमारे बालों को बहुत ही जादा बोशन देते हैं और बालों को बहुत ही जादा लंबाई देते हैं बालों को मजबूत बनाते हैं और साथ ही साथ खुबसूरत भी बनाते हैं तो इस तरीके से दोस्तों आपने अंडा लिया और उसे तो दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आप लोग को पूरा फैदा मिले आपके बात बहुत तेज़े से लंबे हो तो आज की इस नुस्खे को बहुत छोड़ा से नुस्खा ऐसे आखरे तक इस वीडियो को आखरे तक जर आप एक बॉल ले ले इस तरीके से यहां पर हमने एक बॉल ले लिया और उस बॉल में ज्यादा नहीं लगभग इतनी मात करें लगभग एक चमच किया असपास हम इसमें ऐलोवेरा जल मिलाएंगे ऐलोवेरा जल के अंदर ऐसे ता तो पाइदा आते हैं दोस्तों जो बाल इस तरीके से दोस्तों हमने यहां पर एलोवेरा जिल को ले लिया तो अगर आप लोगोंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और घंटे के निशान को दबा ले ताकि आप लोगों को ऐसे जनकारिया मिलती रहें इसके इस टोर पर आपको आउले का तेल असानी से मिल जागा और आउले का तेल हमारे बालों को काला करने के साथ साथ बालों को मजबूत करने के साथ साथ बालों की लंबाई को बहाने के लिए भी बहुत ही जाद होगी होता है पहले हम इन दोनों को आपस में इस तरीके से मिक्स और अंडे का इस्तमाल कैसे करना है ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा तो वीडियो में आप लोग बने रहे हैं पहले इन दोने को आफस में हम उम्मीज कर लेते हैं दोस्तों कर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए गा और मिक्स होने के ब ये जो आप अंडा देख रहे हैं इसका जो पीला वोला पॉर्शन है जो एलो बाट है जो ये लो बाट है इसे हमें धी लेना है हमें ये पाट लेना है और लगभग एक चमच के आसपास हम इसका ये पाट ले लेते हैं और ये इस पाट को आपको छोड़ देना है ठीक है बालों को कोश्बसूरत बनाने के लिए बालों को मजबूती देने के लिए यह उसका बहुत ही कारगार होगा लड़कों के लिए लड़कों के लिए làइक लोगALK के लिए इसके बाद दुस्ति इससा कैसे लगाना है इसके बाद आप क्या किजेगा दोस्तो इसके बाद आप इसे ले करके सबसे पहले अपने बालों की जड़ों पर अच्छे से मालिश किजेगा जब आपको लगे कि बालों की जड़ों पर आपने इस तेल को पहुचा दिया है उसके बाद आप इसे ले करके पूरे अपने बालों पर अच्छे से लगा लें और रात में लगा लें, सो जाएं, सुबह दो लें रात में इसका परयोग करें, हर दिन इसका परयोग करें आप पाएंगे दोस्तों कि आपके बाल बहुत खुबसूरत, मजबूत और लंबे होने लगे